Kolkata मर्डर केस में डॉक्टरों का प्रदर्शन लगातार जारी है। पिछले नौ से दस दिन हो चुके हैं, डॉक्टर सड़कों पर लगातार उतर रहे हैं और जस्टिस, न्याय की डिमांड कर रहे हैं। इस समय स्वास्थ्य मंत्रालय, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के जो निर्माण भवन बिल्डिंग है उसके सामने की ये तस्वीर है। यहाँ पर बड़ी संख्या में doctors इकट्ठा हुए हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। दो दिन पहले जब शुक्रवार को ये लोग इकट्ठा हुए थे उस समय भी इनका प्रदर्शन चल रहा था और doctors लगातार यहां पर डिमांड कर रहे हैं, जस्टिस की डिमांड कर रहे हैं, सी पी ए की डिमांड कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जब तक सरकार सी पी ए लागू नहीं करती है तब तक इनका प्रदर्शन, इनका धरना जारी रहेगा। क्या नाम है डॉक्टर साहब आपका?
डॉक्टर बारनी, डॉक्टर बारनी, सफदरजंग हॉस्पिटल।
हाँ जी, अच्छा, कौन सा हॉस्पिटल से? सफदरजंग। आ, ये बताइए कि सी पी ए ही एक मुद्दा है और भी कोई मुद्दा आप लोगों का?
आ, जो पहले तो जस्टिस है मेन मुद्दा, तो जस्टिस तो मिलना चाहिए उस लड़की के तो।
हाँ।
और ये जो ये किसी के साथ भी नहीं होना चाहिए। आप डॉक्टर को तो छोड़ो, बेसिकली वो महिला है और भी वर्क प्लेस पे है, घर है सबसे पहला जो सेफर प्लेस है, अगला तो हॉस्पिटल जो वर्क प्लेस है। अगर वर्क प्लेस में आपको ऐसे सेफ्टी नहीं है तो फिर कहाँ सेफ्टी मिलता है?
हाँ, अच्छा, जस्टिस की जो बात है, CBI इंक्वायरी की बात सरकार ने मान ली थी, CBI इंक्वायरी भी चल रही है।
किसी का भी कहीं नहीं सेफ्टी नहीं मिलेगा। फिर
किस तरीके की जस्टिस की बात कर रहे हैं आप लोग?
CBI इंक्वायरी तो हो गया, हम CBI से अपडेट तो दे। और ये तो है, आप पूरा देख रहे हो, ऐसे किसी इंसिडेंट बाहर कहीं ना हो, इंडिया में कहीं में भी नहीं होना चाहिए, इसके लिए हम लड़ रहे हैं। Actually
लड़ाई कर रहे हैं। और इसके अलावा C P A,
C P A, Central Protection Act for Doctors, इतने सारे वायलेंस हो रही है, ऐसे नहीं है कहीं पे भी नहीं हो रही है। आप सफदरजंग आज जाके देखोगे हमारे पुलिस स्टेशन में कितने सारे एफ I R पड़ी है। हर हफ्ते में हमारा जी ट्वेंटी के टाइम में हमारे और तो एक रेसिडेंट था, उसको चाकू से मारा है।
तो एक बार तस्वीरें भी दिखाएं और उसके बाद फिर और कुछ डॉक्टरों से भी बात करें। ये देखिए कि यहाँ पर doctors लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, सी पी ए की मांग कर रहे हैं। सी पी ए के अलावा भी कोई डिमांड आप लोगों को? सी पी ए के अलावा भी कोई?
हमें एक तो न्याय चाहिए जो आरजी कर में हमारी बहन के साथ हुआ है, उसके लिए एक न्याय चाहिए। दूसरा, जब तक हमें अस्पतालों में सिक्योरिटी मिलेगी हमें हम ड्यूटी पे नहीं जाएंगे।
अच्छा, एक ओ पी डी की बात की गई थी कि निर्माण भवन स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने ओ पी डी सेटअप करेंगे, कुछ ऐसा भी था आप लोगों का?
हम लोगों ने अंदर बोला है अधिकारियों को कि हमें यहाँ पे सेटअप प्रोवाइड किया जाए, हम मरीजों को देखने के लिए तैयार हैं। हम लोग ओ पी डी करने, हम नहीं चाहते हमारी वजह से लोग जो कह रहे हैं कि हमारी वजह से मरीज़ परेशान हो रहा है, हमारी वजह से मरीज़ परेशान नहीं होना चाहिए।
मतलब एक सिंबॉलिक रहेगा, क्या रहेगा?
हम आप देख सकते हैं घुमा के, यहाँ सिक्योरिटी ज़्यादा है, हम यहाँ पे सेफ हैं, हम यहाँ ड्यूटी करने के लिए तैयार हैं, हम मरीज़ देखने को तैयार हैं, हम ओ पी डी देंगे, हम मरीज़ देखेंगे, यहाँ सिक्योरिटी है। जब अस्पतालों में सिक्योरिटी आ जाएगी हम वहाँ जाके ओ पी डी करेंगे।
ठीक है, अस्पतालों में सिक्योरिटी नहीं है और ये यही मुद्दा है। और भी doctors को आ, मैं उनकी तस्वीरें दिखाता हूं कि किस तरीके से यहाँ पर प्रदर्शन चल रहा है। इनका कहना है कि अस्पतालों में सिक्योरिटी नहीं है और ये ओ पी डी का जो सेटअप है और उसकी सर्विसेज यहाँ पर निर्माण भवन के सामने देने के लिए तैयार हैं। क्या ओ पी डी की भी बात की गई थी, कहीं कुछ जगहों से मैसेज आया था कि आप लोग सेटअप करेंगे ओ पी डी यहाँ पर।
हाँ जी,
सी, अभी इस पे स्टेटमेंट नहीं दिया जाएगा। Resident Doctors Association are planning on the further course of action.
तो एक बार तस्वीरें देख, आप कौन से हॉस्पिटल से?
स्वामी दयानंद।
दयानंद से। तो ये बताइए कि लगातार करीब नौ दस दिन हो गया, क्या माने कि आगे भी अभी हड़ताल जारी रहेगी?
हाँ जी। हाँ, जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं हुई है प्रोटेस्ट ऐसी चलती रहेगी। हमारी सेफ्टी की और हमारी बहनों की सेफ्टी की, जो वर्कर्स हैं हमारे सबकी सेफ्टी की ये बात हो रही है।
हाँ,
अगर जब तक ये अगर कोई लॉ एंड ऑर्डर्स नहीं आते इनके तरफ से तब तक ये प्रोटेस्ट चलता रहेगा।
तो मैडम क्या मान के चलें कि ये प्रदर्शन, ये स्ट्राइक कंटिन्यू रहेगी?
ये कंटिन्यू रहेगी और आ, आज तो आज तो कम से कम कंटिन्यू रहेगी। अगर क्योंकि हम अपने वर्क प्लेस पे ही सेफ नहीं है तो हम क्या करें? हम काम पे आना छोड़ दें? हम क्या करें? हम नाइट शिफ्ट्स करते हैं, twenty four hour thirty six hours at a stretch duty करते हैं। इनफैक्ट कभी कभी ड्यूटीज पे अकेले भी रहते हैं। Most of the time single doctor रहता है ऑन ड्यूटी। अगर वो भी सेफ नहीं है अपने ही कैंपस में, अपने ही कंफर्ट जोन में, अपने ही वर्क प्लेस पे जहाँ पे हम रोज जाते हैं, अगर वही हम लोग सेफ नहीं है, हमारा कल आके कोई आके रेप करके चला जाए तो हम क्या करें? हम गवर्नमेंट से बस ये चीज़ मांग रहे हैं कि गुनहगारों को सजा मिले। इसमें कौन सी इतनी बड़ी चीज़ हम लोग मांग रहे हैं जो हो नहीं सकता, जो पॉसिबल नहीं है? कौन सी इम्पॉसिबल चीज़ हम लोग मांग रहे हैं?
ठीक है, ये बताइए कि अधिकारियों से भी बीच में आप लोगों की मुलाकात कुछ एक ग्रुप की हुई थी?
नहीं, मैं नहीं बता सकता हूँ, बट हमारे एसोसिएशन बताएगा कि बात हुई थी कि नहीं हुई थी।
अच्छा, ये आप अधिकारियों से और मंत्री से भी आप लोगों की मुलाकात हुई थी क्या बीच में?
हमारी जब लास्ट टाइम यहाँ पे हड़ताल थी उस टाइम डेलीगेट से मुलाकात हुई थी, लेकिन उन्होंने कोई ठोस आश्वासन नहीं दिया। उन्होंने हर बार की तरह हमें ये बोला कि हम कमेटी बना सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी दो से तीन बार कमेटी बन चुकी है, उसका कोई समाधान नहीं निकला। इस बार हमारी सरकार से ये डिमांड है एटलीस्ट एक ऑर्डिनेंस लाया जाए regarding C P A so that we can have a assurance from the government कि we will have a safe environment.
मतलब आप लोगों को कमेटी पे भरोसा नहीं है, कह रहे हैं कि सी पी ए लागू हो।
C P A ordinance लाके उसको पार्लियामेंट में पास किया जाए। At least an ordinance is minimum, thereafter followed by a law.
देखिए, सिक्योरिटी की बात जहां तक है और जहां तक कमेटी की बात है, तो कमेटी की बात सरकार ने कहा। ये देखिए एक बार तस्वीरें यहाँ पर दिखाएं doctors की। ये अलग अलग अस्पतालों के doctors हैं, एक अस्पताल के नहीं है। सफदरजंग, आर एम एल, एम्स या फिर दिल्ली सरकार के बहुत सारे ऐसे अस्पताल हैं, उनके doctors इकट्ठा हुए हैं और ये साफ तौर पर यहाँ पर इनकी यूनिटी भी देखने को मिल रही है। लगातार जस्टिस की मांग कर रहे हैं, सी पी ए की मांग कर रहे हैं, सुरक्षा की मांग कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि सिर्फ कमेटी बना देने से या कमेटी बनाने को लेकर घोषणा कर देने मात्र से काम नहीं बनने वाला है। सी पी ए लागू होना चाहिए और जल्द से जल्द इसको लागू होना चाहिए। इसके अलावा सख्त से सख्त सजा होनी चाहिए। CBI इंक्वायरी जो चल रही है उसका लगातार अपडेट भी चाहिए। ये है निर्माण भवन के सामने जो स्वास्थ्य मंत्रालय का दफ्तर है, मंत्रालय की बिल्डिंग है, उसके ठीक सामने की तस्वीरें। यहाँ पर doctors एक बार फिर प्रदर्शन के लिए यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। शुक्रवार को कई घंटों तक इन ये यहाँ पर धरना प्रदर्शन के लिए बैठे थे, जिसमें कई दौर की बात सरकार से वार्तालाप चल रही थी, लेकिन बात नहीं बन पाई। और उसके बाद आज सोमवार को फिर एक बार doctors यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं और लगातार अपनी मांग को करने के लिए मांग पर अड़े हुए हैं। और ये कह रहे हैं ओ पी डी लगाने के लिए निर्माण भवन के सामने ये तैयार हैं अगर सरकार इन्हें अनुमति देती है तो, लेकिन ये अपनी स्ट्राइक, अपनी हड़ताल लगातार जारी रखेंगे जब तक कि मांगे पूरी नहीं हो पाती हैं तब तक।